आज की जनरेशन के लोग भले Randhir Kapoor को सिर्फ करिश्मा और करीना कपूर के पिता के तौर पर जानते हों, लेकिन 1970 के दशक में Randhir Kapoor बड़े स्टार्स में गिने जाते थे। रामपुर का लक्ष्मण, रिक्शा वाला, जवानी दीवानी, पोंगा पंडित, हाथ की सफाई जैसी उनकी कई फिल्में काफ़ी चर्चित रही थी। उन्होंने अमिताभ बच्चन के साथ भी कस्में वादे और पुकार जैसी हिट फिल्में दी हैं। इतना ही नहीं, Randhir Kapoor ने कल आज और कल, धर्म करम और हिना जैसी हिट फिल्मों का निर्देशन भी किया है और आज वो ही Randhir Kapoor डिमेंशिया जैसी भूलने की बीमारी का शिकार हो गए हैं। उन्हें ये भी याद नहीं कि उनके छोटे भाई Rishi Kapoor का निधन हो चुका है। ये जानकारी रणधीर के एक्टर भतीजे रणबीर कपूर ने दी है। रणबीर के मुताबिक हाल ही में रिलीज हुई उनके स्वर्गीय पिता Rishi Kapoor की अंतिम फिल्म शर्माजी नमकीन देखने के बाद रणधीर उनके पास आकर बोले, चिंटू ने बहुत अच्छा काम किया है। वो है कहाँ, उससे कहो मुझे फोन करे। तो दोस्तों, आइए हम सब मिलकर Randhir Kapoor के जल्द स्वस्थ होने के लिए प्रार्थना करते हैं।